hello मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप एक देसी खुराक खाकर एक महीने में बहुत अच्छा खासा शरीर आप बना सकते हैं दोस्तों, वो भी मेवा खाकर। दोस्तों आपने चार पांच चीज़ें मैं बताऊंगा, शाम को भिगोकर आपको बासी मुँह खानी है दोस्तों, ठीक है। ये ऐसा नुस्खा है दोस्तों जो आपको एक महीने लगातार खाने से दोस्तों आपका लगभग सात से आठ किलो वजन आपका बढ़ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल को LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दें दोस्तों, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ दोस्तों आपको क्या क्या लेना है दोस्तों। दोस्तों आपको सबसे पहले पानी लेना है दोस्तों, ठीक है। आप पानी आधा ले सकते हैं, मतलब जो भी बर्तन है उससे आधा इतना लें, जब जो भिगाएं दोस्तों वो भीग जाए अच्छी तरह से। तो दोस्तों ये मैंने बीस दाने लगभग मूंगफली के लिए हैं, अपनी खुराक के हिसाब से ही दोस्तों अपने बनाएं। ये दाने बीस जो है मैंने लिए हैं दोस्तों, आपने इसे पानी में डाल लेना है दोस्तों। दोस्तों ये कच्ची मूंगफली है, ठीक है दोस्तों, आपको भुंजी हुई नहीं लेनी है, कच्ची लेनी है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों आपको लेना है बादाम। बादाम दोस्तों कम ही लेना है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर टोटल विटामिन वगैरह जो है वो होती हैं दोस्तों। इसमें बहुत ये लगभग आपको चार से पाँच बादाम लेने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाई दे रहा है चार बादाम ले रहा हूँ दोस्तों। ये यहाँ मैंने चार बादाम ले लिए हैं। अब दोस्तों इसके बाद है किशमिश, ठीक है दोस्तों। आपने इसे भी लगभग बीस जो है किशमिश आपको ले लेनी है दोस्तों। देखिए आपको किशमिश ले लेनी है दोस्तों। फिर दोस्त दोस्तों उसके बाद जो है आपको लगभग पच्चीस ग्राम आपको दोस्तों सोयाबीन लेना है दोस्तों, पच्चीस ग्राम। ठीक है दोस्तों, ये पच्चीस ग्राम आपको दोस्तों सोयाबीन लेना है दोस्तों। दोस्तों इसमें फैट बहुत होता है दोस्तों, ये दुबले पतले शरीर के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। इसमें फैट बहुत होता है दोस्तों, इसीलिए जो है वेट बढ़ाने के लिए सोयाबीन ज़रूरी होता है दोस्तों। दोस्तों ये जो है चार चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं दोस्तों। आप इस नुस्खे को लगभग एक महीने तक आप रेगुलरली यूज़ करें दोस्तों। इसे बासी मुँह खाएं दोस्तों, शाम को भिगोएं, सुबह बासी मुँह खाएं आप दोस्तों। देखना इतना ज़बरदस्त इफ़ेक्ट दिखेगा दोस्तों आपको, आप भी तंग रह जाएंगे दोस्तों। आप भी कहेंगे वाह मज़ा आ गया। दोस्तों आपको अगर आप दुबले पतले हैं, ठीक है दोस्तों, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। अगर आपको फ़ायदा होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। ये आपको लगभग सात दिन से असर दिखाना शुरू कर देगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।